तो आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि कंप्यूटर ऑपरेटर के रूप में काम करना चाहते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताने जा रहे हैं कि अगर आप बिहार से भी हैं तो भी कोई बात नहीं है, जो यूपी पुलिस में कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती आई हुई ना, उसके लिए फॉर्म को भर सकते हैं। तो फॉर्म को भरने से पहले आपको समझना चाहिए कि आपके पास क्वालिफिकेशन क्या रहनी चाहिए, टाइपिंग कितना होगा, किस तरह से जो है यूपी पुलिस में जो कंप्यूटर ऑपरेटर की पदों पे भर्ती आई हुई है उसका सिलेक्शन होगा। सभी जानकारी जो इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करेंगे।
देखिए, सबसे पहले आप उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड का जो ऑफिशियल पोर्टल है ना, वहाँ पे आपको आना है, जिसका लिंक नीचे उपलब्ध करा दिया गया है। यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे तो आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश पुलिस में जो है साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पे जो है भर्ती चल रही है कांस्टेबल की। फिर यहाँ पे एसआई की जो है भर्ती आ चुकी है, जैसे कि आप सभी जानते हैं इसमें। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो है कंप्यूटर जो ऑपरेटर होते हैं, ठीक है, उनके पदों पे जो है भर्ती यहाँ पे निकाल दी गई है, जिसका ऑनलाइन आवेदन जो है कब से शुरू हो रहा है, कौन लोग इन पदों पे आवेदन कर सकते हैं, इससे जुड़ी सभी जानकारी इस वीडियो में कवर की जाएगी। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक नोटिफिकेशन आएगा। यहाँ पे देखेंगे तो इसमें जो है प्रोग्रामर ग्रेड टू की भर्ती है और कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए की भर्ती यहाँ पे होने वाली है, ठीक है। यानी कि दो प्रकार की इसमें पोस्ट रखे गए हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर और प्रोग्रामर की। तो यहाँ पे नीचे आएंगे तो इसमें बोला गया है कि पुरुष और महिला दोनों जो है आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए के पदों पे, जिसमें बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये जो है आपको पेमेंट मिलेगा। और ग्रेड पे की हम बात करें तो चौबीस सौ रुपये जो है ग्रेड पे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये तक जो है यहाँ पे सैलरी देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे जो है पूरी तरह से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। सबसे पहले हम पदों की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए की आप देखेंगे तो अनरिजर्व का जो है तीन सौ इक्यासी यहाँ पे पोस्ट रखे गए हैं। अगर आप बिहार से हैं या फिर अदर भी स्टेट से हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। आपको जो है इन सीटों पर ही फाइट करना होगा, जो कि तीन सौ इक्यासी सीट है। बाकी जो सीट है ना सब ये उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट के लिए रखे गए हैं, ठीक है। तो अगर आप बिहार से फॉर्म भरना चाहते हैं तो ज़रूर फॉर्म भरें, आपके लिए अच्छा खासा यहाँ पे सीट रखा गया है। आप यहाँ पे जनरल में जाएंगे और अपना जो है सिलेक्शन यहाँ पे ले पाएंगे। कुल पदों की हम बात करें तो नौ सौ तीस पदों पे आपका भर्ती होगा, जो कि कैटेगरी वाइज यहाँ पे दे दिया गया है, आप देख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे नीचे आएंगे तो इसका जो आवेदन करने का तिथि है उसकी जानकारी यहाँ पे दी दी गई है कि आपका जो आवेदन है शुरू होगा और शुल्क जमा होगा सात एक दो हज़ार चौबीस से, ठीक है। और आप जो है अट्ठाईस तक अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको भर सकते हैं और किसी प्रकार की उसमें संशोधन की आवश्यकता होगी तो आप तीस एक दो हज़ार चौबीस तक जो है संशोधन कर सकते हैं, यानी कि दो दिन जो है संशोधन करने का आपको एक्स्ट्रा मौका यहाँ पे मिलेगा। तो ये जो आपका डेट रहेगा इसके अंतर्गत ही आपको फॉर्म को भरना है। फॉर्म कैसे भरेंगे इसके लिए हम वीडियो ला देंगे उस समय जब इसका फॉर्म शुरू कर दिया जाएगा।
समझिए कि इसमें जो है चार सौ रुपये ही शुल्क आपको देना होगा। आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं, बिहार से या फिर अदर स्टेट से हैं, कहीं से भी हैं, तो आपको जो है चार सौ रुपये का ही पेमेंट करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि भारत का नागरिक हो, यानी कि आप भारत में कहीं से भी आते हैं ना तो फॉर्म को भर सकते हैं। रिजर्वेशन के माध्यम से आपका जो है सिलेक्शन दिया जाएगा, जैसे कि आप जनरल में जाएंगे, जैसे कि आप सभी जानते हैं, ठीक है। अब नीचे आएंगे तो इसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका जो है क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग उन्होंने बोला हुआ है कि सबसे पहले तो आपको इंटरमीडिएट परीक्षा पास होनी चाहिए, जो कि भौतिकी शास्त्र हो सकता है, यानी कि फिजिक्स हो सकता है, नहीं तो गणित हो सकता है। इन विषयों के साथ आप यहाँ पे अपना इंटरमीडिएट पास कर लिया हुआ है। और इसके साथ ही साथ भारत सरकार के जो electronics aggregated in computer and communication, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है D O E A C C के माध्यम से कंप्यूटर में ओ लेवल परीक्षा होता है, उसको आपने पास कर लिया हुआ है। या, या के मतलब कि अगर आपने ये नहीं किया हुआ है तो सरकार द्वारा उसके बराबर मान्यता प्राप्त कोई भी अन्य परीक्षा आपने उत्तीर्ण किया हुआ है, ठीक है, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और आपका जो देख सकते हैं कि यहाँ पे, अ, समकक्षता का जो निर्धारण है पाँच मई दो हज़ार बाईस के आधार पे किया जाएगा, ये बात यहाँ पे बोला गया है। तो सबसे पहले तो आप इंटरमीडिएट पास कर लिए हैं फिजिक्स या फिर गणित से, तो फॉर्म को भरेंगे। इसके साथ ही साथ अगर आपने ओ लेवल का जो सर्टिफिकेट है, परीक्षा है, पास कर लिया हुआ है इस इंस्टीट्यूट के अप्रूव के माध्यम से, ठीक है, इसके अप्रूवल के माध्यम से आपने किया होगा, तब यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। या फिर अन्य कोई इसके बराबर आपने कोर्स किया हुआ है तो भी आप फॉर्म को भरेंगे। अगर आपके पास ये वाला क्वालिफिकेशन नहीं है तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ में इन्होंने बोला हुआ है, आप यहाँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आपके पास ये वाला नहीं है तो आप इसको फुलफिल कर सकते हैं, जिसमें बोला गया है कि उत्तर प्रदेश से कंप्यूटर अभियंत्रण, सूचना प्रौद्योगिकी या इलेक्ट्रॉनिक अभियंत्रण में डिप्लोमा या फिर भारत सरकार द्वारा उसके समकक्ष आपने मान्यता प्राप्त कोई अर्हता किया हुआ है तो भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपने इंटरमीडिएट के साथ साथ ये वाला क्वालिफिकेशन किया हुआ है तो इससे आप फॉर्म को भर सकते हैं, और नहीं तो आपने कंप्यूटर अभियंत्रण या फिर सूचना प्रौद्योगिकी या इलेक्ट्रॉनिक अभियंत्रण में आपने डिप्लोमा किया हुआ है या फिर उसके समकक्ष भी आपने कोई, अ, अ, डिप्लोमा वगैरह वगैरह किया हुआ है तो फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो भी अपेयरिंग है वो फॉर्म को नहीं भरेंगे, जो पास हो चुके हैं ना वही यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। यहाँ पे इन्होंने और भी जानकारी दिया गया है कि किनको प्रीफरेंस मिलेगा, तो आप यहाँ पे देख लेंगे। उम्र की हम बात करें तो इन्होंने कहा हुआ है कि आपका जो उम्र है एक सात दो हज़ार तेईस को कम से कम जो है अठारह वर्ष होनी चाहिए और अधिक जो है अट्ठाईस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। हालांकि आप अदर स्टेट से आते हैं तो कोई भी आपको छूट नहीं मिलेगा, और अगर आप, अ, उत्तर प्रदेश से हैं तो आपको छूट मिलेगा, जिसकी जानकारी हम आपको नीचे बताएंगे, ठीक है। बोला गया है कि अभ्यर्थियों का जो उम्र है ना एक सात दो हज़ार, अ, एक सात उन्नीस सौ पंचानवे से पहले और एक सात दो हज़ार पाँच के बाद का, एक सात दो हज़ार पाँच के बाद का नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जानकारी दे दी है। बाकी अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों को छूट मिलेगा, जिसकी जानकारी आपको हम ऊपर बताएंगे, लेकिन केवल उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट को ही मिलेगा।
चरित्र में बोला गया है कि आपका जो है चरित्र सही होना चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं कि नियुक्ति के लिए ऐसा पुरुष अभ्यर्थी पात्र न होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां हैं, ठीक है, इन बातों को ध्यान रखेंगे। बाकी यहाँ पे और भी जानकारी दिया गया है कि भर्ती का प्रक्रिया क्या रहेगा। देखिए भर्ती का जो प्रक्रिया रहेगा यहाँ पे देख सकते हैं कि उन्होंने बोला हुआ है कि उत्तर प्रदेश पुलिस कंप्यूटर कर्मचारी वर्ग सेवा नियमावली के तहत जो है आपका भर्ती होगा। भर्ती में क्या होगा कि सबसे पहले जो है आपका लिखित परीक्षा होगा, ठीक है। तो लिखित परीक्षा की इन्होंने जानकारी दिया हुआ है कि 200 अंक का जो है आपका लिखित परीक्षा होगा। तो इन्होंने बोला हुआ है कि आपका जो है लिखित परीक्षा दो घंटा का होगा, जो कि लिखित परीक्षा ऑब्जेक्टिव प्रकार की ऑनलाइन होगी, ठीक है। आपका जो है ऑनलाइन यहाँ पे एग्जाम होगा, जो कि दो घंटे का एग्जाम होगा। कुल 160 प्रश्न होंगे, प्रत्येक प्रश्न के लिए देख सकते हैं कि 1.25 अंक मिलेगा, ठीक है। तो आपको जो है देख सकते हैं कि यहाँ पे 200 अंक मिलेगा 160 प्रश्न के लिए। परीक्षा कुल 200 अंकों की होगी। लिखित परीक्षा सामान्य ज्ञान, मानसिक अभिरुचि, तर्क शक्ति एवं कंप्यूटर विज्ञान से संबंधित होगा। प्रश्न पत्र का स्तर पद के लिए अपेक्षित न्यूनतम शैक्षिक योग्यता के अनुरूप होगा, यानी कि आपका जो है बारहवीं के स्टैंडर्ड पे आपका क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। ऑनलाइन लिखित परीक्षा अभ्यर्थियों की संख्या के पद के अनुसार एक ही तिथि को एक ही पाली में कराई जाएगी। किसी कारणवश एक से अधिक पाली में अथवा एक से अधिक दिनांकों में भी कराई जा सकती है, बात यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे और भी जानकारी यहाँ पे दी गई है कि किस तरह से आपका क्या होने वाला है। और लिखित परीक्षा में जो है चालीस परसेंट आपको अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, नहीं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर ही उतनी संख्या में जितनी अपेक्षित हो अभ्यर्थियों को कंप्यूटर टंकन, देखिए आपका जो है परीक्षा के बाद जो है कंप्यूटर टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। टाइपिंग के रिगार्डिंग उन्होंने जानकारी दिया हुआ है कि कंप्यूटर जो टंकन की गति है हिंदी में कम से कम 25 शब्द आपका होना चाहिए पर मिनट, और अंग्रेजी में 30 शब्द जो है आपका पर प्रति मिनट होना चाहिए, ठीक है। और आपका जो गति है पचासी परसेंट सॉरी पचासी परसेंट जो है शुद्धता के साथ यहाँ पे होना चाहिए, इन बातों को ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे हिंदी टंक टंकन के लिए बोला गया है कि यूनिकोड इंस्क्रिप्ट की बोर्ड पर आधारित होगा, ठीक है, इस पर आपका टाइपिंग होगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि इसमें देखिए किस तरह से आपका मेरिट बनेगा। तो मेरिट के रिगार्डिंग इन्होंने बताया हुआ है कि आप जो भी एग्जाम देंगे ना, लिखित परीक्षा में जो भी आपका अंक होगा उसी के बिहाफ पे जो है आपको यहाँ पे मेरिट बनाकर जॉब दी जाएगी, ठीक है। समझ में आ गया, यहाँ पे जानकारी इन्होंने दे दिया हुआ है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि और भी जानकारी दी गई है कि दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के अंक समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को वरीयता प्रदान की जाएगी जो अभिमानी अर्हता यदि कोई हो रखता हो। एक से अधिक अभिमानी अर्हता रखने वाले अभ्यर्थियों को केवल एक ही अधिमानी अर्हता का लाभ प्राप्त होगा। उसके बाद आरक्षण के बारे में दिया गया है कि किनको कितना जो है आयु सीमा में छूट मिलेगा, इसकी भी जानकारी यहाँ पे दे दी गई है। तो आप इसको चाहें तो देख सकते हैं कि आप कौन से कैटेगरी से आते हैं, उत्तर प्रदेश से हैं तो आपको कि जो है कितना छूट मिलेगा, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे छूट के रिगार्डिंग भी जानकारी दे दिया गया है कि अनुसूचित जाति को पाँच वर्ष मिलेगा, जिसके लिए जाति प्रमाण पत्र उनको देना होगा, जो कि जिला अधिकारी, जिला सिटी मजिस्ट्रेट के द्वारा या फिर तहसीलदार, जिला समाज कल्याण अधिकारी के द्वारा इशू करवा सकते हैं। फिर अनुसूचित जाति को भी पाँच वर्ष मिलेगा, अन्य पिछड़ा वर्ग को भी पाँच वर्ष मिलेगा, जिसके लिए वो जाति प्रमाण पत्र अपना लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी बता दिया कि किस तरह से क्या होने वाला है। अब इसका जब फॉर्म फिलअप होगा ना, उस समय एक वीडियो लाएंगे, आपको बताएंगे जो है कैसे फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी दे देंगे। और ध्यान रखेंगे, फॉर्म भरने से पहले कुछ डॉक्यूमेंट मांगे जाते हैं, जैसे कि आप उत्तर प्रदेश से हैं तो अपना जो है निवास जाति जरूर बनवा लीजिएगा रिजर्वेशन का लाभ लेने के लिए, ठीक है। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आपको निवास जाति की कोई आवश्यकता नहीं होगी, अपना क्वालिफिकेशन की जानकारी देकर आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो अगर आप बिहार से हैं तो ज़रूर पार्टिसिपेट करिएगा, बहुत ही अच्छा भर्ती है, कहीं ना कहीं इसमें आपका सिलेक्शन हो जाए तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया कि यूपी पुलिस में जो कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती आई हुई है उसके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगे हैं, किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा। सात तारीख से जो है फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, तो हम आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी देंगे किस तरह से फॉर्म को भरना है। बेसिकली आप बिहार से हैं या फिर अदर स्टेट से हैं तो फॉर्म को भर लीजिएगा, अच्छा खासा आपका पोस्ट, अच्छा खासा आपका जो है पोस्ट रहने वाला है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you very much.